So hello everyone, this is Priyanshu, मैं सभी का स्वागत करता हूँ एक बार फिर हमारे YouTube channel BookYourSeatNow पे। तो आज हम बात करने वाले हैं टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी इंक्रीज हो चुकी हैं till two of second of June तक किस MD MS में। साथ ही साथ हम जानेंगे कि कितनी क्लिनिकल और कितनी नॉन क्लिनिकल ब्रांचेस में सीट्स अवेलेबल हुई हैं। मेन जो मैंने वीडियो बनाई है वो आपकी MD MS seats के ऊपर बनाए रखी है, जो कि क्लिनिकल ब्रांचेस हैं। मैं सारी क्लिनिकल ब्रांचेस आपको डिटेल में बताऊंगा। गवर्नमेंट सीट्स, प्राइवेट, डीम्ड, तीनों में कितनी कितनी सीट्स इंक्रीज हुई हैं टिल now. Clinical की मैंने बना रखी है, बाकी अगर नॉन क्लिनिकल की आपको अगर चाहिए हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं उसके लिए सेपरेट वीडियो ले आऊँगा जिसमें मैं नॉन क्लिनिकल ब्रांचेस की भी मैं बता दूंगा कितनी कितनी सीट्स टिल now increase हुई हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, जो कोई भी हमारे चैनल पर नया है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी informative videos updates regarding NEET PG 2023 आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे। साथ ही साथ अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाके आप चेकआउट कर दीजिए, क्योंकि कोई फर्दर अपडेट्स होता है या कोई फर्दर नोटिफिकेशन होती है जिस पर मैं वीडियो या मैं शेयर नहीं कर पाता हूँ यूट्यूब पर, वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो काफ़ी बेनिफिट रहने वाला है आप सभी के लिए। बाकी अगर पेड सर्विसेज हमारी लेना चाहते हैं, काउंसलिंग करवाना चाहते हैं हमारे थ्रू, तो उसके लिए कुछ नॉमिनल फीस है वो आपको पे करनी पड़ेगी। व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया रखा है, डायरेक्ट व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, हमारे काउंसलर आपसे बात करेंगे। उसके बाद नॉमिनल फीस आप पे करिए, उसके बाद हमारे काउंसलर एक्सपर्ट जो हैं आपसे कॉल पे सारी चीज़ें फेस टू फेस कॉल पे जैसे आपको बेनिफिशियल लगे वैसे आपकी सारे डाउट्स क्लियर करेंगे और आपकी पूरी सहायता करेंगे काउंसलिंग कंडक्ट कराने में। कैसे क्या आपको प्रोसीड करना है, कौन कौन से स्टेट आपके लिए बेनिफिट रहेंगे, कौन सी ब्रांच आपको इजीली ऑप्ट होते हुए मिलेगी, कौन से कॉलेज आपको इजीली ऑप्ट होते हुए मिलेगा, कौन से स्टेट में, तो सारी चीज़ें सारी चीज़ें आपको डिटेल में बताने वाले हैं हमारी पेड सर्विसेज में। तो पेड सर्विसेज लेना हो तो तुरंत के तुरंत संपर्क करें। स्लॉट बहुत ही जल्दी फेल हो जाएंगे कंप्लीटली, तो क्लोज करना पड़ेगा मेरे को, बट जिसको अभी चाहिए हो तो वो ले सकता है, अभी स्लॉट्स अवेलेबल है हमारे पास। तो बाकी हमारी जो मेन वीडियो है कि टोटल अभी तक 1950 प्लस सीट्स आपकी इंक्रीज हो चुकी हैं, कैसे हुई हैं वो सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। तो अगर मैं आपकी क्लिनिकल ब्रांचेस की बात करता हूँ तो सिर्फ अभी तक nine sixteen hundred ninety seven seats increase हो चुकी हैं till now MD M S clinical branches में। नॉन क्लिनिकल की अगर मैं बात करता हूँ तो अभी तक 247 सीट्स सिर्फ इंक्रीज हुई हैं नॉन क्लिनिकल ब्रांचेस में। जैसे कि मैंने पहले बताया रखा था कि इस बार जो आपका हाई इंक्रीज देखने को मिलेगा वो कहीं ना कहीं आपको क्लिनिकल ब्रांचेस में ज़्यादा देखने को मिलेगा as compare to non clinical branches. वैसे ही आपके सामने हुआ है, गवर्नमेंट में काफ़ी अच्छा इंक्रीजमेंट देखने को मिला है ब्रांचेस में, साथ ही साथ प्राइवेट में मिला है, डीम्ड में काफ़ी कम मिला है, लेकिन आपकी गवर्नमेंट प्राइवेट क्लिनिकल ब्रांचेस में काफ़ी अच्छा इंक्रीजमेंट देखने को मिला है सीट में। तो चलिए हमारा जो मेन टॉपिक है हम उस पर कंटिन्यू करते हैं। अब हम ब्रांच वाइज आपको बताने वाले हैं कौन कौन से ब्रांचेस में कौन कौन से कॉलेजेस में आपकी सीट्स इंक्रीज हुई हैं और कितनी कितनी सीट्स इंक्रीज हुई हैं। सबसे पहले जो हमारी ब्रांच आती है वो हमारी रेडियो डायग्नोसिस आती है। गवर्नमेंट में अगर बात करते हैं तो 71, प्राइवेट में 100 सीट्स, डीन में 7, टोटल 178 सीट्स इंक्रीज हुई हैं।
डर्मेटोलॉजी की बात करते हैं तो 26 seats in government, 30 seats in private, 2 seats in deemed, 58 seats increase हुई डर्मेटोलॉजी में। जनरल मेडिसिन की बात करते हो तो 75 seats in government, twenty, sorry, 93 seats in private, 8 seats in deemed and 176 seats total increase हुई है आपकी जनरल मेडिसिन की। पीडियाट्रिक्स की बात करता हूँ तो 42 सीट्स आपकी इंक्रीज हुई है गवर्नमेंट में, प्राइवेट में 62 सीट्स इंक्रीज हुई है, डीम्ड में 10 सीट्स, और अगर मैं टोटल सीट्स बात करता हूँ 114 सीट्स इंक्रीज हुई हैं। वहीं एम एस ऑब्गाइनी की बात करता हूँ तो गवर्नमेंट में 114 सीट्स इंक्रीज हुई हैं, प्राइवेट में 68 सीट्स, डीम्ड में 8 सीट्स, टोटल 198 सीट्स इंक्रीज होते हुए दिखाई दे रही हैं टिल नाउ। इमरजेंसी मेडिसिन की बात करता हूँ तो गवर्नमेंट में 31 सीट्स, प्राइवेट में 23 सीट्स, सॉरी 29 सीट्स, डीम्ड में 3 सीट्स, टोटल 63 सीट्स इंक्रीज हुई हैं टिल नाउ। वहीं पर मैं कम्युनिटी मेडिसिन की बात करता हूँ तो 50 सीट्स आपकी गवर्नमेंट में, 11 सीट्स प्राइवेट में, 3 सीट्स डीम्ड में, टोटल 64 सीट्स इंक्रीज हुई टिल नाउ। देन नेक्स्ट जो ब्रांच हमारी आती है वो साइकेट्री आती है। वहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ तो गवर्नमेंट में 32 सीट्स, प्राइवेट में 4 सीट्स, देन हमारी अगर डीम्ड की बात करते हैं तो 4 सीट्स, टोटल 40 सीट्स इंक्रीज होती हुई दिखाई दे रही है टिल नाउ। वहीं पर नेक्स्ट ब्रांच जो आती है वो टीबी एंड चेस्ट आती है, 23 सीट्स आपकी गवर्नमेंट में, 24 सीट्स प्राइवेट में, 7 सीट्स आपकी डीम्ड में, 54 टोटल सीट्स इंक्रीज हुई हैं। देन ईएनटी की बात करते हैं तो गवर्नमेंट में 30 सीट्स, प्राइवेट में 10 सीट्स, डीम्ड में 4 सीट्स, टोटल 44 सीट्स इंक्रीज हुई हैं। एनेस्थीसिया की बात करते हैं तो 88 सीट्स आपकी गवर्नमेंट में, 63 सीट्स प्राइवेट में, 15 सीट्स आपकी डीम्ड में, टोटल 166 सीट्स इंक्रीज हुई हैं। वहीं जनरल सर्जरी की बात करते हैं तो 108 सीट्स आपकी इंक्रीज हुई गवर्नमेंट में, 65 सीट्स आपकी प्राइवेट में, 16 सीट्स आपकी डीम्ड में और 189 सीट्स आपकी टोटल सीट्स इंक्रीज हुई हैं। वहीं पर अगर मैं बात करता हूँ आपकी ऑर्थो की, सॉरी ऑप्थल की बात करता हूँ, 32 सीट्स आपकी गवर्नमेंट, गवर्नमेंट में इंक्रीज हुई हैं, 19 सीट्स आपकी प्राइवेट में, 3 सीट डीम्ड में और 54 सीट टोटल इंक्रीज हुई हैं। ऑर्थोपेडिक्स की बात करते हैं तो 67 सीट्स गवर्नमेंट में, 61 सीट्स आपकी प्राइवेट में, 13 सीट्स डीम्ड में और one forty four, one forty one seats increase हुई हैं टिल नाउ। पैथोलॉजी की बात करते हैं तो 75 सीट्स आपकी गवर्नमेंट में इंक्रीज हुई हैं, 37 सीट्स प्राइवेट में, 11 सीट डीम्ड में और टोटल 123 सीट्स इंक्रीज हुई हैं टिल नाउ। रेडियोथेरेपी की अगर बात करते हैं तो गवर्नमेंट में 6 सीट्स, प्राइवेट में 3 सीट्स, डीम्ड में 1 सीट, टोटल 10 सीट इंक्रीज हुई हैं। लास्ट बट नॉट लीस्ट हमारी जो ब्रांच आती है वो एमडी फॉरेंसिक मेडिसिन आती है। गवर्नमेंट में आपकी 30 सीट्स, प्राइवेट में 3 सीट्स, डीम्ड में कोई इंक्रीजमेंट देखने को अभी नहीं मिला है, टोटल 33 सीट्स इंक्रीज हुई हैं टिल नाउ। टोटल सीट्स की बात करते हैं ग्रैंड टोटल MD/MS की आपकी क्लिनिकल ब्रांच की तो 160 1697 सीट्स इंक्रीज हुई हैं टिल now. ये आपकी आपकी क्लिनिकल ब्रांचेस का डाटा है जो अभी तक सेकेंड ऑफ जून तक जितनी सीट्स इंक्रीज होती हुई दिखाई दे रही हैं। अभी भी काफ़ी समय है, कहीं ना कहीं ये नंबर मोर देन 2500 प्लस हो सकता है। चांसेस बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि जिस प्रकार से सीट्स इंक्रीज होते हुए दिखाई दे रही हैं, आपको भी क्लियर आउट होते हुए दिखाई दे रहा होगा कि कहीं ना कहीं हैंडसम नंबर ऑफ सीट इस साल बढ़ने वाली है। काउंसलिंग में कहीं ना कहीं पॉजिटिव शिफ्ट जरूर देखने को मिलेगा, चाहे आप डी एन बी की बात करें, MD/MS की बात करें या फिर आप एम डी डिप्लोमा की बात करें। साथ ही साथ आपकी कुछ ब्रांचेस में थोड़ा बहुत 400 से 500 का डिफरेंस देखने को मिलेगा, लेकिन कुछ ऐसी ब्रांचेस रहेंगे जो कहीं ना कहीं आपको अच्छा पॉजिटिव शिफ्ट देखने को मिलता हुआ दिखाई देने वाला है। ये हैंडसम नंबर ऑफ सीट्स अभी तक आपकी क्लिनिकल ब्रांचेस में इंक्रीज हुई है। वहीं पर अगर मैं बात करता हूँ नॉन क्लिनिकल की, तो जैसे कि मैंने आपको बताया 247 सीट्स इंक्रीज हुई हैं। अगर आपको डाटा चाहिए इसका कि कितनी कितनी गवर्नमेंट में और कितनी आपकी प्राइवेट डीम में इंक्रीज हुई है, तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। हम उसके लिए सेपरेट वीडियो आपके लिए ले आएंगे और सारी चीज़ें डिटेल में आपको बताने वाले हैं। तो ये तो बात हो गई आपकी सीट इंक्रीजमेंट को लेकर कि कितनी कितनी सीट्स आपकी अभी तक इंक्रीज हुई हैं। जो भी डाटा है वो सब आप ऑफिशियली वेबसाइट पर N M C dot O R G dot in पर जाके चेकआउट कर सकते हैं, आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी प्रूफ के साथ। बाकी अगर मैं बात करता हूं आपकी काउंसलिंग से रिलेटेड कि आपकी neet pg 2023 के काउंसलिंग कब होने वाली है और क्या वन नेशन वन काउंसलिंग का शेड्यूल क्या इस बार आने वाला है और नेक्स्ट एग्जाम क्या इस साल से कंटिन्यू होगा या नहीं होगा, तो ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल बताने वाला हूं। देखिए, सबसे पहले मैं काउंसलिंग की बात करता हूं कि काउंसलिंग जो आपकी स्टार्ट होनी है वो कहीं ना कहीं जुलाई या अगस्त के फर्स्ट वीक में स्टार्ट होते हुए दिखाई देगी। इससे पहले कोई फर्दर अपडेट्स नहीं है या चांसेस बहुत कम होती है कि इससे पहले आपकी स्टार्ट हो जाए, क्योंकि बहुत सारे रूल्स रेगुलेशन में चेंजेस करने पड़ेंगे हेल्थ मिनिस्ट्री को, तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा क्रियोस क्रिएट होगा। वहीं पर अगर मैं बात करता हूँ वन नेशन वन काउंसलिंग को रिलेटेड, जैसे कि आपको मालूम होगा कि पौंडीचेरी ने अपना रजिस्ट्रेशन पोर्टल खोल लिया है, तो उससे ये साबित नहीं हो जाता कि वन नेशन वन काउंसलिंग का जो चीज़ें हैं, नोटिस है, वो कहीं ना कहीं रद्द हो गई है, इस साल से नहीं आने वाली है। देखिए, लास्ट ईयर भी या इससे पहले भी यही होता हुआ आ रहा है कि बहुत सारे स्टेट्स पहले ही अपना रजिस्ट्रेशन पोर्टल खोल लेते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा के रख लेते हैं, बट इसका मतलब ये नहीं होता कि काउंसलिंग आपकी स्टार्ट होने वाली है या आपकी काउंसलिंग खत्म हो गई। तो उसी तरीके से सेम इस बार भी हुआ है, पोर्टल खुल चुका है, रजिस्ट्रेशन हो गया, तो चांसेस अभी भी हैं कि आपकी कहीं ना कहीं दो महीने अभी भी हैं आपके पास, तो वन नेशन वन काउंसलिंग की चांसेस रहती हैं कि हो सकता है कि हो जाए, बट कंफर्म नहीं है अभी, क्योंकि ऑल इंडिया काउंसलिंग भी कहीं ना कहीं आपकी अगस्त से स्टार्ट होगी, तो कहीं ना कहीं सीधे सीधे दो महीने आपके पास रहता है। तो क्या दो महीने के अंदर अगर हेल्थ मिनिस्ट्री कुछ ना कुछ कर लेती है तो वो अलग बात है, बट मेरे हिसाब से अगर मैं बात करता हूँ तो चांसेस बहुत कम है। क्यों? क्योंकि एक प्लेटफॉर्म पे इतनी सारी चीज़ें लाना एक सर्वर पे इतनी सारी चीज़ें लाना और इतना ज़्यादा ट्रैफिक आना, तो उस पर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा क्रियोस क्रिएट होगा, क्योंकि अभी भी जो आपकी एनएमसी की ऑफिशियल वेबसाइट है या हम बात करते हैं जहाँ पर आपकी ऑल इंडिया की काउंसलिंग होती है, वो भी कहीं ना कहीं आपकी लैग कर जाती है। इस टाइम पे लैग कर रही, समझ लीजिए जब आपके ऑल ओवर स्टेट के स्टूडेंट भी पार्टिसिपेट करेंगे उसी काउंसलिंग में, उसी साइट पे, तो कहीं ना कहीं बहुत सारा दिक्कत क्रिएट होते हुए दिखाई देगा उस वेबसाइट के ऊपर। तो कहीं ना कहीं इस सवाल चांसेस बहुत कम है, बट ये नहीं कह सकते कि आएगा नहीं, आ सकता है, क्या पता आपकी सिर्फ यूजी के लिए आ जाए, बट पीजी के लिए चांसेस बहुत कम मेरे हिसाब से लग रही है। बाकी अगर नेक्स्ट एग्जाम की बात करते हैं तो एक आर्टिकल पब्लिश कर दिया गया था न्यूज़पेपर में, जैसे कि आपने इसके इससे पहले मैंने वीडियो बनाई है, न्यूज़पेपर का आर्टिकल भी मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट किया रखा है, जाके आप चेकआउट कर लीजिए। उसमें बताया गया है कि जो आपके लास्ट ईयर के एमबीबीएस स्टूडेंट है वो इस साल 2023 में नेक्स्ट एग्जाम देंगे, उसके बाद अपना इंटर्नशिप पे जाएंगे। जो भी दो फेज में आपका एग्जाम होना था उसी के हिसाब से चलना। अगर फेज के बारे में नहीं पता कैसे क्या एग्जाम होना है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उसके लिए सेपरेट वीडियो बना दूंगा कैसे क्या आपका एग्जाम होना है, क्या क्या कोर्सेज रहने वाले हैं, कितना कितना टाइम इंटरवल रहने वाला है, सारी चीज़ें डिटेल में आपको बता दूंगा। तो ये सारी चीज़ें मैंने डिटेल में आपको बता दी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। होप करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।